Hello friends and welcome back to my channel. जैसे हम सबको पता है कि भारत में corona virus ने अपने पैर फैला चुका है और अभी तक इसकी कोई भी वैक्सीन आई नहीं है मार्केट में, और हमें अब corona virus के साथ ही जीना सीखना होगा, जबकि पूरी दुनिया भी यही कर रही है। हमारे आयुर्वेद में हम लकी हैं कि इतने सारे इंग्रेडिएंट हैं, जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री ने भी कहा है और आयुष मंत्रालय ने भी कहा है कि काढ़ा पीते रहिए, इससे आपकी इम्यूनिटी सिस्टम बूस्ट होगी, आपको सर्दी, जुकाम, खांसी और ऐसी छोटी-मोटी बीमारियां नहीं छुएगी। आपको बार-बार हैंड सैनिटाइज करना है, हाथों को वॉश करना है और आपको मास्क पहनना है। यही हमारी लाइफस्टाइल होने वाली है आगे आने वाले कुछ वर्षों के लिए। तो ये वाला जो वीडियो है बिल्कुल स्किप नहीं कीजिए, क्योंकि यहाँ मैं एक इनोवेटिव रेमेडी लाई हूँ जो वर्किंग है, जिसके पास टाइम नहीं है वो ज़रूर देखिए ये वाला पूरा वीडियो। डायबिटीज़ वाले भी ये ले सकते हैं। वन टाइम आप इन्वेस्टमेंट कीजिए आपका टाइम और आपको महीनों की छुट्टी मिलेगी। तो ज़रूर देखिए ये वीडियो पूरा। Let's start. चलिए, इसके लिए मैंने यहाँ लिया है एक चम्मच भर के दालचीनी का पाउडर। दालचीनी को आप पीस लीजिए, इसे सिनेमन पाउडर भी कहते हैं। ये आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करता है। फिर मैंने यहाँ लिया है फ्रेंड्स एक चम्मच भर के काली मिर्च का पाउडर, यानी कि ब्लैक पेपर पाउडर। उसे क्रश कर लीजिए या मिक्सी में चला के बना दीजिए। यहाँ मैंने दो बड़े चम्मच भर के लिया है सॉल्ट पाउडर, यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। अगर आपके पास ये नहीं है, आप जो अदरक है उसे कद्दूकस करके उसका जूस बना लीजिए, तीन से चार चम्मच ले लीजिए। यहाँ मैंने लिया है आधा चम्मच सौंफ का पाउडर, यानी कि फेनल सीड्स, ये आपके डाइजेशन में काफ़ी फायदेमंद होता है। आधा चम्मच आपको छोटी इलायची का पाउडर लेना है, ये भी आपके डाइजेशन के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। यहाँ मैंने लिया है छः से सात लौंग और एक छोटा टुकड़ा जायफल का, इसे मैंने क्रश कर लिया है। ये टुकड़ा मैंने आपको बताने के लिए रखा है। जायफल और लौंग दोनों ही आपके सर्दी जुकाम में काफ़ी फायदेमंद होते हैं। फिर मैंने यहाँ लिया है फ्रेंड्स चुटकी भर सेंधा नमक। सेंधा नमक आपके गले की खराश को मिटाने के लिए नंबर वन इंग्रेडिएंट है फ्रेंड। नॉर्मल नमक भी आप यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आपके पास सेंधा नमक है तो ज़रूर एक चुटकी सेंधा नमक ही ले। फिर हमें चाहिए फ्रेश लेमन जूस, तो इसको मैं डायरेक्ट रेमेडी बनाने के टाइम पे निचोड़ूंगी फ्रेंड्स।
इसके लिए हमें जो मेन इंग्रेडिएंट चाहिए वो है एक कप गुड़। इसको कद्दूकस कर लिया है फ्रेंड्स। हम चीनी की जगह पे यहाँ गुड़ में बनाने वाले हैं रेमेडी। डायबिटीज़ पेशेंट भी इसे ले सकते हैं फ्रेंड्स और ये बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है। हमें थोड़ी सी पीसी हुई चीनी भी चाहिए इसके ऊपर छिड़कने के लिए। ये आगे आप देखते जाइए कैसे मैं इस रेमेडी को बनाने वाली हूँ। फ्रेंड्स, ये जो सारे इंग्रेडिएंट है आपके किचन में मिल ही जाएंगे और बहुत ही आसान तरीका है ये रेमेडी बनाने का। एक बार बना लेंगे आप, महीनों तक आप इसका काढ़ा भी पी सकते हैं और इसकी गोली भी खा सकते हैं। तो चलिए लेट्स स्टार्ट. अब मैंने कढ़ाई ले ली है, यहाँ आधा चम्मच मैंने घी डाला है कढ़ाई में और इसमें फ्रेंड्स घी को थोड़ा सा हल्का गर्म कर देंगे और पूरी कढ़ाई में इसको पहले थोड़ा सा फैला लेंगे ताकि जो हमारा गुड़ है वो चिपके नहीं। फ्रेंड्स, ये रेमेडी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप ज़रूर शेयर करिएगा अगर आपको पसंद आए ये रेमेडी। यहाँ मैंने सबसे पहले गुड़ ऐड कर लिया है। घी भी आपके गले के लिए, खराश के लिए, खांसी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है फ्रेंड्स। देसी घी ही लीजिए। गुड़ मेल्ट होने तक इसे हमें चलाते जाना है और लो फ्लेम पे ही ये रेमेडी आपको बनाना है। देखिए फ्रेंड्स, गुड़ मेल्ट होने लग गया है। गुड़ आपके डाइजेशन के लिए भी अच्छा है, डायबिटीज़ पेशेंट्स के लिए भी अच्छा है ये, और आपका हीमोग्लोबिन भी ये मेंटेन रखता है। तो गुड़ जब मेल्ट हो जाए फ्रेंड्स तो हम इसमें सारे इंग्रेडिएंट डाल देंगे। पहले सौंठ पाउडर डाला मैंने, दालचीनी पाउडर, सारे जो इंग्रेडिएंट मैंने आपको बताए हैं वो सब आपको डालने हैं। सब आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेंगे फ्रेंड्स। आपको यहाँ मैंने ले लिया है ये लौंग का और जायफल का पाउडर, ये आधी एक चुटकी भर नमक डाल दिया मैंने सेंधा, और ये नींबू का रस मैंने यहाँ एक चम्मच भर के मैंने ये नींबू का रस डायरेक्टली इसमें निचोड़ लिया। बस इन सारी चीज़ों को आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इस गुड़ को अच्छी तरह से आपको पकाना है। अभी आप समझ ही गए होंगे मैं इसका क्या बनाने वाली हूँ, बट आगे एक ट्विस्ट है फ्रेंड्स, ज़रूर देखिएगा ये वीडियो पूरा। आप मुझे थैंक यू बोलते नहीं थकेंगे। जो भी वर्किंग है उसके लिए तो बेस्ट है, इनफैक्ट जो वर्किंग नहीं है वो भी ये ज़रूर देखें क्योंकि ये आपकी लाइफ को बहुत ही सिंप्लीफाई करेगा, क्योंकि corona virus हमारे जीवन का हिस्सा बनने जा रहा है। तो हमें इम्यूनिटी को बूस्ट करते रहना है, रोज़ ही काढ़ा पीना है, रोज़ आप सारे इंग्रेडिएंट कहाँ कहाँ से ढूंढ के लाते हैं, क्रश करते हैं, उससे अच्छा वन टाइम इन्वेस्टमेंट है ये। तो देखिए हमारा गुड़ पक चुका है, आप देख सकते हैं कैसे बबल आया है। गैस को लो फ्लेम पे ही हमें करना है, गुड़ को अच्छी तरह से पकाना है और सारे इंग्रेडिएंट इसमें बहुत अच्छी मुझे स्मेल आने लग गई है, बहुत अच्छी अरोमा आ रही है फ्रेंड्स इसमें से। तो आप देख सकते हैं इसी टाइम पे मैं यहाँ बंद कर रही हूँ गैस।
गैस को बंद करने के साथ मैंने यहाँ देखो दो प्लेट में आपको बता रही हूँ। एक में तो आप ये बटर पेपर लगा के कर सकते हैं या इस तरह से आप डायरेक्टली स्टील प्लेट पे घी अप्लाई कर दीजिए। ये देखिए, और इसके ऊपर आपको पीसी हुई चीनी स्प्रिंकल करनी है घी वाले के ऊपर। फिर ये जो हमने गुड़ का बनाया हुआ है डीआईवाई, इससे आपको इस तरह से छोटी-छोटी गोलियां बनानी है इसकी। आपको जिस साइज़ की बनानी है, आप छोटी बड़ी बच्चों के लिए बनाना है तो आप छोटी भी बना सकते हैं, आप आपके हिसाब से इसको कर सकते हैं। बट हाँ, गुड़ पकने के बाद ये जो स्टेप है इसको आपको स्पीड में करना है, अदरवाइज गुड़ आपके कढ़ाई में ही जम सकता है। तो आप थोड़ा फटाफट कर लीजिएगा ये वाला स्टेप। तो देख सकते हैं आप, शेप आप मायने यहाँ नहीं रखता है, गोल हो रहा है, कैसे भी बन रहा है, बस फटाफट इसे लगा दीजिए आप। ये देखिए, अब मैं घी वाली प्लेट पे लगा रही हूँ। बटर पेपर नहीं है, लॉकडाउन का टाइम है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ दोनों तरीके से आपको बता रही हूँ फ्रेंड्स। आपको ये वीडियो पसंद आए दूसरों को भी शेयर करिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि लाइफ को सिंप्लीफाई करना है तो ये वाला स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ अब मैं यहाँ चीनी ले रही हूँ और इसके ऊपर छिड़क रही हूँ। चीनी क्यों छिड़कते हैं? ताकि एक, एक दूसरे से चिपके नहीं, जब सूख जाए तो हम इसे आसानी से कोई भी कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। तो इस तरह से चीनी इसके ऊपर छिड़क दीजिए आप। डायबिटीज़ वाले पेशेंट अगर लेने वाले हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, थोड़ा चिपक जाएगा बट कोई प्रॉब्लम नहीं। पाँच से सात मिनट में ही फ्रेंड्स ये जम जाएगा और ये देखिए आसानी से निकल रहा है। ये बिना बटर पेपर वाला है, घी वाला है। आप देख सकते हैं मैंने आसानी से इसे निकाल लिया है और बटर पेपर वाला तो बहुत ही आसानी से निकल जाता है। दोनों ही चीज़ें आप ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है, घी लगा के भी आप ट्राई कर सकते हैं। देखिए मैंने एक बोल में इसको ट्रांसफ़र कर लिया है और हमारा ये जो रेमेडी है sardi khasi इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए, sardi khasi को दूर करने के लिए नंबर वन रेमेडी है। ये एक काढ़ा है गोली के फॉर्म में फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बन के निकला है। पाँच से सात मिनट के अंदर ही फ्रेंड्स ये आपका पूरा, अ, रेमेडी बन के रेडी होता है। रोज़ रोज़ अगर आपको काढ़ा बनाने को अच्छा नहीं लगता है, टाइम कंज्यूमिंग लगता है, तो आप ये गोली को ट्राई ज़रूर करिए बनाना। देख सकते हैं आप कितना अच्छा ये बनके रेडी हुआ है। चलिए अब जो सीक्रेट की बात कर रही थी उसकी बारी आई। एक कप ले लीजिए, उसमें गर्म पानी, गर्म पानी डालिए, जैसे देख सकते हैं आप वीडियो में। उसमें आपको ये एक गोली डालनी है, एक से दो गोली आप डाल सकते हैं, अगर छोटी है तो दो डालिए। मैजिक यहाँ ये है कि आप देख सकते हैं ये धीरे-धीरे पिघलना शुरू हो रहा है। आप इसको ढक के रख सकते हैं एक से दो मिनट के लिए। एकदम गर्म पानी ले लीजिएगा, देख लीजिए यहाँ ये पिघलना शुरू हो चुका है।
ये स्टेप हम क्यों कर रहे हैं? अगर आप डायरेक्टली गोली खा सकते हैं तो तो बेटर है। अगर आपको इसको थोड़ा डाइल्यूट करके पीना है तो ये आपका काढ़ा रेडी है। सुबह सुबह आप ऑफिस जाने वाले हैं, काढ़ा बनाने का टाइम नहीं है, एक बार आप ये इन्वेस्टमेंट कर लीजिए आपका टाइम और आपका काढ़ा फ्रेंड्स रेडी है। आप काढ़ा पीजिए या डायरेक्टली गोली खाइए। आप इसे आपके ऑफिस के वर्क प्लेस पे भी रख सकते हैं। गर्म पानी तो आपको ऑफिस में भी मिल ही जाता है। तो इस तरह से काढ़ा पीजिए, चाय मत पीजिए, चाय की जगह पे ये काढ़ा पीजिए। कैसी लगी आपको ये रेमेडी, ये डीआईवाई ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो ये आप दूसरों को भी शेयर करिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा और सारे छोटे मोटे बीमारियों को भी आपको आपको उनसे दूर रखेगा। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.